हेलो फ्रेंड्स, मेरे youtube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो आज हम बात करने वाले हैं वह है हाफ ईयरली का पेपर कक्षा 10th का हिंदी का। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिलती रहे। तो आइए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहले क्वेश्चन में है कि आपको दो अपठित गद्यांश दिए हुए हैं, जिनमें से आपको एक गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उस पर जो भी आधारित प्रश्न है उनके आपको जवाब देने हैं। तो ये आपके सामने गद्यांश है, इसको आप केयरफुली रीड कर लें। इसके बाद में आपके सामने क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, गद्यांश के आधार पर बताइए कि बाल श्रम जैसी सामाजिक कुरीति को समाप्त करने के लिए लोगों की सोच कैसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में, ढाबों में, होटलों में, खानों और कारखानों में अनेक बाल श्रमिकों को काम करता देखकर भी हम उदासीन क्यों बने रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गद्यांश के आधार पर बताइए कि बाल श्रम को रोकने के लिए सार्थक प्रयास क्यों नहीं, क्यों किए जाने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों को बाल श्रम के लिए क्यों विवश किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल श्रम जैसे सामाजिक अभिशाप से देश को क्या नुकसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो, अ, अथवा का है गद्यांश का, उसे भी एक बार देख लेते हैं। ये अथवा का क्वेश्चन है गद्यांश, इसको आप केयरफुल रीड कर लें। इससे रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, गद्यांश के आधार पर बताइए कि महिला सशक्तिकरण की आवश्यकता क्यों महसूस की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण सोच में परिवर्तन लाने के लिए क्या किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब लोग बेटियों को बोझ नहीं समझते, ये समाज की किस सोच का परिणाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला सशक्तिकरण से परिवार की आर्थिक स्थिति पर क्या प्रभाव दिखाई दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या महिलाएं, महिलाओं के सशक्तिकरण का पक्ष मात्र आर्थिक रूप से सशक्त होना ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दो काव्यांश दिए गए हैं, किसी एक काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहला काव्यांश है आपके सामने, इसे आप देख लें। हम डायरेक्ट चलते हैं कि इसके क्वेश्चनों पर। पहला क्वेश्चन है, अब ऐसा है इस दर्द से मैं ऐसा है दर्द का कारण क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कुल्हाड़ों की तृषा है बढ़ रही, कथन में क्या, कथन से क्या तात्पर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंत्येष्टि के लिए लकड़ियाँ सुलभ न होने का क्या कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेड़ों को मानव बंधु क्यों कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस कविता में क्या प्रेरणा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अथवा का जो काव्यांश है तो आप उसे देख लें। बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, काव्यांश के आधार पर बताइए कवित्री ने अपने बचपन को किस रूप में पुनः पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवित्री बरसों से किसे खोज रही थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवित्री की बेटी के चेहरे पर किस कारण विजय गर्व झलक रहा था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिट्टी खिलाने आई बेटी की छवि कैसी थी? और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी और माँ के बीच क्या संवाद हुआ? अब बढ़ते हैं खंड ख की ओर। खंड ख की ओर बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिलती रहे और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दें, जिससे वो भी तैयारी कर सकें। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे Telegram channel को फॉलो नहीं किया है, वो फॉलो कर लें, जिससे आपको सारी पीडीएफ मिल सके। आइए बढ़ते हैं खंड ख की ओर। खंड ख देख लें, यह व्यवहार व्यवहारिक व्याकरण से रिलेटेड है, जिसमें पहला सवाल है, बादल घिराए और वर्षा होने लगी, रचना के आधार पर वाक्य भेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य है। आपके सामने चार ऑप्शन है, जिसमें से एक इसका आंसर है। दोस्तों, इन सारे क्वेश्चनों के सॉल्यूशन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करवा देंगे, तो आप इन सब के स्क्रीनशॉट लेते रहें। देखिए ये सारे क्वेश्चन हैं, आप इन सब के स्क्रीनशॉट ले लें। नेक्स्ट वीडियो में सारे क्वेश्चनों के आंसर के साथ हम हाजिर होंगे। तब तक आप इन सब के स्क्रीनशॉट लेते रहें और जिनको भी आंसर आते हैं वो एक को पेज में लिख कर रख लें। जैसे ही हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे आप अपने आंसर मैच कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इन सब सारे क्वेश्चनों के सॉल्यूशन के साथ में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।